पार्लिमंट में कहा था एक लाख करोर रुपए एक लाख करोर रुपए एचेल को इस सरकार ने दिये हमने उस बात को चैलेंज किया और आज उनकी स्टेट्मेंट में उन्हों ने कहा कि 26,570 करोर रुपए एचेल को दिये गए मतलब निर्मला सीता रमन जी ने पार्लिमंट में डाइरेक्ट जूट बुला यहां पर उनकी स्टेट्मेंट में लिखा है रिक्वेस्ट फोर प्रोपोजल्स एंड केसेज़ एक टेक्निकल एवैलुएशन कमिटी टेक्निकल एवैलुएशन का मतलब पैसा देना नहीं होता है तो यह जो उन्होंने 73,000 करोर का दिया है यह बिल्कुल बखवास है जूट है और जो अक्चल पैसा दिया गया है वो 26,570,000 करोर रुपए दिया गया है तो यह डिफेंस मिनिस्टर ने क्लियरली एक जूट बोला दूसरे भी दूते इन जूट बोले है और मैंने उनसे एक सवाल पूछा सिंपल सा सवाल और मैं फिर से पूछता हूँ नरेंद्र मोदी जी से पूछता हूँ और निर्मला सीतरमन जी से पूछता हूँ जब नरेंद्र मोदी जी ने राफाइल कॉंट्राइट को रद करके बाइपास सर्जरी की थी और 36 हवाई जहाज का नया कॉंट्राइक तियार किया था तो डिफेंस मिनिस्ट्री के सीनियर लोगों ने एरफोर्स के सीनियर लोगों ने नरेंद्र मोदी के इंटरफेरंस पर अब्जेक्शन किया था हाँ या ना जब मैंने ये सवाल निर्मला सीता रमन से पार्लेमेंट में पूछा उन्हेंने बहुत लंबी बहाने की कहानी थी कि मेरा बैक्राउंड मिडल क्लास बैक्राउंड है ये वो है वो भी जूप था मगर हाँ और ना का जवाब निर्मला सीता रमन ने नहीं दिया मैं फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ निर्मला सीता रमन जी को नरेंद्र मोती जी को आप मेरे इस सवाल का जवाब दीजिए जब आपने बाइपास सरजरी की 126 से 36 हवाई जहास का कॉंट्राइक्ट बदला क्या एर फोर्स के सीनियर लोगों ने डिफेंस मिनिस्ट्री के सीनियर लोगों ने आपके इंटर्फेरंस पर अबजेक्शन किया था हाँ या ना हम और कुछ नहीं मांग रहे हैं बस आप दो एक शब्द का सवाल जवाब दे दीजिए या हाँ कह दीजिए या ना कह दीजिए आखरी बात निर्मला सीतारमन जी ने कहा कि हम एचेल की मदद कर रहे हैं चोटा सा सवाल डैसोल्ट कंपणी ने एक भी हवाई जाज डिलिवर ने किया है आज तक एक हवाई जाज नहीं आया है बैसोल्ट कंपणी को बीस हजार करोर रुपे हिंदुस्तान की सरकार ने पे हेलिकॉप्टर्स डिलिवर कर दिये हैं और पंद्रह हजार साथ सो क्रोर रुपे उनका पैसा आप उनको नहीं दे रहे हो उनका ड्यू है कि फोरेंड कंपणी अने लंबानी की के मित्र पीस हजार करोर रुपे बिना एक हवाई चहास बनाए आप दे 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 रहे हों क्या कारण है इसका इसका भी जवाब दे दीजे और में में मुद्धा यहां मैं फिरसे युवाह को बढ़ाना चाहता आ हूँ यह आपका पैसा है यह अनिल अम्बानी का पैसा नहीं है और जो धाई घंटे का भाशन डिफेंस मिनिस्टर उनको डिफेंस मिनिस्टर नहीं कहना चाहिए उनको डिफेंस मिनिस्टरी के स्पोक्स्मन कहना चाहिए नरेंदर मोधी जी के स्पोक्स्मन कहना चाहिए जो उन्हो सबसे पहले उन्होंने मेरा येस नो का जवाब नहीं दिया नंबर दो उन्होंने ये नहीं बताया कि 30,000 क्रोड रुपए अनिल अंबानी को किस बेसिस पे दिये गए और इन जवाम को इन सवालों का जवाब अभी तक नहीं मिला है और आपने देखा भाई और बहनों कि हैं लोक सवामे आने से दरता हैं राफणे सामने करे नहीं हो सकते हैं क्योंकि अगर नरेंद्र र मोधी जी मेरे साथ डिवेट कर जाए मुझे 15 मिनटे दो नरेंद्र मोधी तो प्रश्वार्ट पर निर्मान सीतारमन ने क्लियर यह देखिए जूट बोला है लोकसभा वे जूट बोला है एक लाग करोड रुपे के हमने ओर जेचेल को दिया है उनीकी स्टेटमेंट में आज वह कह रही है चपिस दार पांसो सत्तर और उनीकी स्टेटमेंट में उनने और वो तो डिस्ट्रैक्शन वाला जूट था वो तो देश की नजर को उधर करने का जूट था में जो उन्होंने जूट बोला जब मैंने येस नो का सवाल पूछा उन्होंने ड्रामा शुरू कर दिया मुझे हुमिलियेट किया मैं मिडल क्लास की हूँ सबसे पहले वो जब दो मैं यह नहीं कहना हूं कि भाईया वहां पर दो घंटे का भाशन दो मैं सिर्फ कहना हूं आप येस नो बोल दो और हमारी जो प्रेस के मित्रा है को पूछिया मैं फिर से सवाल दो राता हूं यूवां सुनो नरेंद्र मोधी जी ने राफाइल कॉन्ट्रेक्ट को बाइपास किया 126 करोड रुपे 126 हुआज और 526 करोड रुपे पर हुआज नरेंद्र मोधी ने कैंसल किया और नेया कॉन्ट्रेक्ट तियार किया 1100 करोड रुपै और 36 सवाई चाहस है ड़ाइन्स मिनीस्टर ने खुद कहा कि मैंने नहीं किया मतलब डिफेंस मिनिस्ट्री का जो सीनिर मोस आदमी है उसने कहा दिया मेंने किया मतलब एक य कि आदमी कर सकता है नरेंद्र मोधी अब लोगो ने निगोसियेशन किया आठ साल दस साल negotiation चल रहा था, जिन लोगों ने negotiation किया, उनको इतराज हुआ होगा कि भई, प्रदान मंत्री ने कैसे कर दी हमारा काम रद कर दिया, तो मेरा simple सा सवाल है, जब प्रदान मंत्री ने bypass surgery की, उन लोगों ने, जिननों ने negotiation किया था, एर फोर्स के जो senior officers हैं, defense ministry के जो bureaucrats हैं, क्या उन्होंने objection किया था, क्या उन्होंने कहा था, क्या उन्होंने कहा था, कि प्राइम मिनिस्टर शुड नॉट भी bypass surgery in our work, क्या उन्होंने कहा, निर्मला सी तरह मन जी, yes, no, just one, one word, yes or no, thank you.